Hello everyone, good afternoon. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल teaching Wallah पर, जहां पर हम लोग कर रहे हैं evs का एक महत्वपूर्ण सेशन। टॉपिक आप सभी को पता होगा, hamara parivesh, ठीक है। evs का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप यूपी टेट के सिलेबस में, super tet के सिलेबस में या फिर और भी सी टेट वगैरह में सभी में आप जो है देखते हो hamara parivesh टॉपिक लिखा रहता है। इसके अंदर अंतर्गत हम लोग कौन कौन सी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, कौन किस तरीके के एमसीक्यू आपके आ सकते हैं, वो सारी चीज़ें आज के ही सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। बेसिकली परिवेश बोल रहा है, परिवेश आप समझ सकते हो कि हमें अपने आसपास में जो भी चीज़ें दिखाई देती हैं, ठीक है, जो भी चीज़ें हैं उन सभी का, ठीक है, वो सभी चीज़ें हमारे परिवेश में आ जाएंगी। अब हम चाहे इस परिवेश में अपने एनवायरनमेंट को ले लेते हैं, चाहे हम अपने परिवेश में, हम कहाँ उत्तर प्रदेश में रहते हैं, यूपी का एनवायरनमेंट कैसा है, या हम कह सकते हैं भारत देश में रहते हैं, इंडिया का एनवायरनमेंट कैसा है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके पूछ सकता है। परिवेश में हम इंसान भी रहते हैं, एनिमल, ठीक है, हम जो, अ, इंसान रहते हैं, हमारी बॉडी के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें हैं, हर एक चीज़, ठीक है। एक छोटा सा टॉपिक आपको समझ में आता है परिवेश, लेकिन ये परिवेश है बहुत बड़ा, हर एक चीज़ आपको इस परिवेश के अंतर्गत देखने को मिलती है, ठीक है। बाकी इस परिवेश में आप सभी को पता है कि 3 4 5 जो एस सी ई आर टी की किताबें चलती हैं सरकारी स्कूलों में, ठीक है, आपके स्कूल में एस सी ई आर टी की किताबें जो चलती हैं उसमें भी आप hamara parivesh चैप्टर जब पढ़ोगे तो उसमें बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन लिखी रहती है, लेकिन आपको यही समझ में आता है उसमें हर एक छोटी सी छोटी चीज़ें आपको उसमें हेडिंग के फॉर्म में बता दी गई है, सब कुछ पढ़ना है। तो उसी से रिलेटेड एमसीक्यू हम लोग करेंगे। थ्योरी सेशन आपके जो क्लासेस चल रही हैं उसमें हो चुका है, एमसीक्यू हम लोग स्टार्ट करेंगे। बाकी कुछ लोग कह रहे हैं डीएसएसबी की तैयारी करवाइए, बिल्कुल आप सभी लोग समझ लीजिए डी ट्रिपल एस बी का बैच बिल्कुल रास्ते में है, आने वाला है, किसी भी दिन अनाउंस हो सकता है, तैयारी करते रहिए। सिलेबस आप सभी को पता है कि इसके सिलेबस में वही हिंदी, वही इंग्लिश, वही स्टैटिक जीके, करंट अफेयर्स, इसके अलावा 100 नंबर की जो सीडीपी आती है, ठीक है, 100 नंबर की जो सीडीपी आती है आप पढ़ चुके हो, Hindi, English, maths, reasoning, current affairs, ये सारी चीज़ें पढ़ रहे थे, केवीएस के लिए तैयारी करी होगी, सुपर टेट में भी आता है, तो जो चीज़ें पढ़ चुके हो वो सारी चीज़ें तो पढ़ते रहिए, बाकी बैच भी आपको बहुत जल्दी देखने को मिल जाएगा। बाकी महापैक के बारे में तो जानते ही होंगे। पहला क्वेश्चन देखेंगे, पहला क्वेश्चन आज की क्लास का क्या है, ठीक है। स्टे अनुराधा मौर्य स्वतंत्र पाल यूट्यूब में क्लास चलाइए, बिल्कुल यूट्यूब पर भी सेशन चलेंगे। अभी तो यूपी टेट का नोटिफिकेशन जल्दी देखने को मिलेगा, तो वो सारी चीज़ें भी हम लोग कर रहे हैं, ठीक है।
यूट्यूब पर भी क्लास आपको देखने को मिलेंगी। क्या हो जाएगा, एक वयस्क के शरीर में औसतन रक्त की मात्रा कितनी होती है? ह्यूमन बॉडी में ब्लड कितना होता है? आठ से दस लीटर होता है, पाँच से छह लीटर होता है, सात से आठ लीटर या फिर दो से चार लीटर। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कितना लीटर ब्लड होता है ये बताना है, ठीक है, बताएंगे जल्दी से। प्रज्ञा सिंह ने बी बताया है, अलकमा ने भी बी बताया है, सभी लोग मैक्सिमम आंसर बी ही कर रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल, एक वयस्क के शरीर में, एक स्वस्थ व्यक्ति के मनुष्य के शरीर में कितना ब्लड होता है? पाँच से छह लीटर होता है, ठीक है। बाकी ब्लड के बारे में जानते होंगे, ब्लड में और क्या-क्या चीजें उपस्थित होती है। जैसे क्या हमारी बॉडी में क्या होती है, ब्लड वेसल आपको दिखाई देती है। इस ब्लड वेसल के अंदर अंदर जो है लिक्विड के फॉर्म में बहुत सारी चीजें होती है। क्या-क्या होता है इस ब्लड के अंदर आप सभी बताएंगे। ब्लड में कौन-कौन सी चीजें मौजूद रहती हैं, ठीक है। एक तो आपका कौन सा वाला सॉलिड पार्ट भी हो जाता है और एक लिक्विड वाला पार्ट भी हो जाता है। बहुत बढ़िया। इस ब्लड के अंदर आरबीसी होती है, इस ब्लड के अंदर डब्ल्यूबीसी होती है, इस ब्लड के अंदर प्लेटलेट्स होती हैं, ठीक है। इसके अलावा इस ब्लड में ही क्या उपस्थित होता है, प्लाज्मा भी उपस्थित होता है, ठीक है। इस ब्लड में ही क्या होता है, प्लाज्मा भी उपस्थित होता है। तो ये सारी चीजें मिलकर के ब्लड बनाती हैं और ये इस ब्लड जो है ब्लड वेसल के अंदर अंतर्गत अंदर जो है क्या होता है, फ्लो होता रहता है। बाकी ब्लड का काम क्या होता है हमारी बॉडी में, ब्लड क्या काम करता है हमारी बॉडी में, आप सभी को पता है कि एक तो ऑक्सीजन को, ठीक है, या फिर एक तरीके से ट्रांसपोर्ट का काम करता है। हमारी बॉडी में जो भी चीजें जाती हैं उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने का भी काम क्या करता है, कौन करता है, ब्लड ही करता है। बाकी इसी में ही आप सभी लोग पढ़ते हो ब्लड ग्रुप के बारे में, ठीक है। किसके बारे में पढ़ते हो, ब्लड ग्रुप के बारे में पढ़ते हो। तो ब्लड ग्रुप के बारे में किसने बताया है, ब्लड ग्रुप की खोज किसने करी है, एक बार से जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कर दीजिए। ब्लड ग्रुप की खोज किसने करी है? और इसी ब्लड में ही आप पढ़ते हो, जैसे कि ब्लड बैंक का नाम सुना होगा, ठीक है, ब्लड बैंक का नाम सुना होगा कि ब्लड बैंक में क्या होता है, ब्लड को स्टोर किया जाता है। आप बताएंगे ब्लड को कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर ब्लड बैंक में रखा जाता है, इस प्रश्न का भी उत्तर करिए। बताएंगे सभी लोग, इस प्रश्न का भी आंसर करेंगे। ब्लड बैंक में ब्लड में ब्लड को कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जाता है, और ये क्वेश्चन आपके एमपी टेट में जो अभी एमपी टेट का एग्जाम हो रहा था ना, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। बहुत बढ़िया, सभी लोग बता रहे कार्ल लैंडस्टीनर, बिल्कुल ब्लड ग्रुप की खोज किसने करी थी, कार्ल लैंडस्टीनर ने।
ठीक है, किसने करी थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने। बाकी ब्लड ग्रुप होते कितने हैं? तो ब्लड ग्रुप आप सभी को पता है, ए होता है, बी होता है, ए बी होता है और ओ होता है। ओ को क्या कहा जाता है? आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ओ को क्या कहा जाता है? तो यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ठीक है, यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ए बी को क्या कहा जाता है? यूनिवर्सल एक्सेप्टर। ठीक है, ए बी को क्या कहते हैं? Universal acceptor. बाकी ब्लड को फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? कोई भी राष्ट्रीय ध्वज होता है उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? Five is to three, three is to two, three is to four या फिर two is to three. Answer करेंगे इस प्रश्न का भी। विजय, अलकमा, अनुराधा, नेहा, जितने लोग भी हैं, सीता आंसर करेंगे। बी वाला आंसर बिल्कुल सही है। लंबाई थ्री होनी चाहिए, चौड़ाई इसकी दो के अनुपात में, तो थ्री इज टू टू के रेशियो में जो है हमारा राष्ट्रीय ध्वज होना चाहिए। ठीक है, थ्री इज टू टू के रेशियो में। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, निशी जनजाति। ठीक है, जनजाति भाई परिवेश में तो आपको ट्राइब्स भी देखने को मिलती है ना, तो बिल्कुल पिंगली वेंकैया ने जो है डिजाइन किया था हमारे राष्ट्रीय ध्वज को, और वो किस रेशियो में होता है? वो थ्री इज टू टू के रेशियो में होता है। निशी जनजाति निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? उत्तर प्रदेश से, उत्तराखंड से, आंध्र प्रदेश से या फिर अरुणाचल प्रदेश से? बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा। निशी जनजाति का संबंध, निशी जनजाति किस राज्य से, किस राज्य में रहने वाली है बताएंगे। बिमलावती, प्रज्ञा, विजय, लकी, आरती, नेहा, सभी को आंसर देना है कि निशी जनजाति कौन से राज्य से संबंधित है। निशी जनजाति अरुणाचल प्रदेश की जनजाति है। ठीक है, निशी जनजाति कहाँ की है? तो निशी जनजाति अरुणाचल प्रदेश की जनजाति है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज है, इसका डिजाइन निम्नलिखित में से किसने किया था? इसकी डिजाइनिंग किसके द्वारा करी गई थी? महात्मा गांधी। अभी किसी ने आंसर बताया था, बंकिम चंद्र चटर्जी, पिंगली वेंकैया, रविंद्रनाथ टैगोर। आंसर करेंगे इस प्रश्न का भी। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसके द्वारा किया गया था? डिजाइन किसने किया है? सी आंसर हो जाएगा। और लोग भी बताएंगे। तीन बजे आपकी क्लास डेली होती है, ठीक है, तीन बजे आपकी क्लास डेली होती है, आप सभी को ज्वाइन करना है। यही यूट्यूब पर ही होती है, जो बैच है उस पर आपकी थ्योरी करवाई जा रही है। टॉपिक वाइज एमसीक्यू आपको तीन बजे की क्लास में देखने को मिलते हैं। ठीक है, पिंगली वेंकैया ने बिल्कुल सही, सी वाला आंसर। राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसके द्वारा करी गई थी? पिंगली वेंकैया के द्वारा करी गई थी। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का प्रथम कार्बन मुक्त राज्य बन गया है? भारत का, लेकिन प्रॉब्लम यह आ रही है कि मैंने केवीएस की नोटिफिकेशन पढ़ा था कि उसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वह छब्बीस दिसंबर 2022 तक पूरी होनी चाहिए। नमस्ते मैम, बाईस फरवरी को मॉर्निंग शिफ्ट में केवीएस पीआरटी का एग्जाम दिया था, मैं आंसर की मिलाई थी।
एक बार आपका कमेंट ऊपर चला गया, एक बार ऊपर वाला कमेंट लिखो पहले, एक बार ऊपर वाला कमेंट लिखो, स्टे अब क्या लिखे, अपडेटेड विद राहुल। राहुल एक बार से ऊपर वाला कमेंट लिखो, वो चला गया है। भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर महाराष्ट्र? आंसर करेंगे क्या हो जाएगा? भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य कौन सा हो जाएगा? तो भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य हिमाचल प्रदेश बन गया है। ठीक है, भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य जो है आपका हिमाचल प्रदेश बन गया है। ए वाला आंसर आपका बिल्कुल सही है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र पारिस्थितिकी अति क्रियाशील स्थल हॉट स्पॉट माना जाता है? भारत में कितने हॉट स्पॉट स्थल हैं? तो चार हॉट स्पॉट स्थल है। इन हॉट स्पॉट स्थल में से चार में से एक लिखा गया है, वो कौन सा है? पश्चिमी हिमालय, शिवालिक, पश्चिमी घाट या फिर पूर्वी घाट? आंसर क्या हो जाएगा? पारिस्थितिकी अति क्रियाशील हॉट स्पॉट स्थल चार हैं, उन चार में से एक कौन सा होगा वो बताएंगे। स्वतंत्र पाल ने डी आंसर किया है। हॉट स्पॉट स्थल भारत में कितने हैं? चार हैं। ठीक है, एक लिखा गया है, आपको आंसर करना। सी वाला लकी का आंसर है। एल्कमा का मैंने मॉर्निंग शिफ्ट में केवीएस पीआरटी का एग्जाम दिया था, आज मैंने आंसर की मिलाई, उसमें मेरे 180 में से 100 बन रहे हैं, इस हिसाब से मैं जनरल क्वालिफाई कर रहा हूँ। अभी आपकी केवीएस में आप सभी को पता है केवीएस की कट ऑफ नहीं आई है, लेकिन अगर आपने 138 मार्क्स गेन किए हैं तो बहुत ही अच्छा स्कोर है आपके, चांसेस हैं आपके। ठीक है, तो जनरल कैटेगरी में ठीक है। अब एक बार से कट ऑफ आने दो, फिर चीज़ें क्लियर होंगी। इंटरव्यू की तैयारी बस आप करते रहिए, ये आप कर सकते हैं। ठीक है, ऐसी क्या बिल्कुल बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे चांसेस हैं आपके। पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, सुंडालैंड और इंडो बर्मन। ठीक है, ये आपके चार हो जाते हैं और इसमें सी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये इसे जो है हॉट स्पॉट स्थल माना जाता है, पश्चिमी घाट आपका हो जाएगा। आगे देखेंगे, रक्त समूह ओ का एक आदमी रक्त समूह ए की एक औरत से शादी करता है, उनके पहले बच्चे के रक्त समूह होने ओ का क्या मतलब होगा? एक का ब्लड ग्रुप ओ है और एक का ब्लड ग्रुप ए है। अब उनका जो पहला बच्चा होगा, कितना चांसेस है कि उसका ब्लड ग्रुप ओ ही हो? 50% चांस, 100% ओ ही होगा, 25% या फिर 75%। बहुत बढ़िया। धर्म वर्षे इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करें? आप सभी को पता होगा इसी teaching wallah पर ही जो है आपको उन्नति बैच मिल रहा है।
ठीक है, उन्नति बैच मिल रहा है, बहुत जल्द आपको क्लासेस देखने को मिलेंगी। इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें, और महापैक आप सभी को पता होगा। महापैक के बारे में अगर एक बार महापैक वन ईयर का या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो इसमें जितने भी बैच आपको आपके आएंगे भविष्य में भी, ठीक है, वो सारे के सारे आपको मिलेंगे। ठीक है, जैसे कि डीएसएसबी का वैकेंसी आने वाला है, सीटेट की भी मतलब फॉर्म मतलब सीटेट बैच बैच की बात कर रहे हैं, डीएसएसबी का बैच हो गया, सीटेट का बैच हो गया, super tet का परिणाम बैच हो गया, या उन्नति बैच हो गया, विजय भाव बैच हो गया, ये सारे के सारे बैच जो है इस महापैक में मिलेंगे। तो जो भी चाहते हैं वो इस महापैक को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे बीटीसी के पहले पेपर सहारे वैसे तो एक में लग गए थे। अरे कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप बढ़िया अच्छा स्कोर है आपका, कोई टेंशन वाली बात नहीं है कि मेरा रिजल्ट तब आया अब आया, कोई बात नहीं। आपके पास जब आपका ज्वाइनिंग हो तब आपके पास में सभी की फाइनल मार्कशीट होनी चाहिए, इतना समझ लो। गोल्डन राइस, ठीक है, गोल्डन चावल में कौन सा क्या प्रचुर मात्रा में होता है? Vitamin A, vitamin B twelve, vitamin C या विटामिन डी। गोल्डन राइस में एक प्रचुरतम मात्रा में क्या उपस्थित होता है, बताएंगे सभी लोग। गोल्डन चावल एक प्रचुरतम स्रोत है विटामिन ए का, विटामिन बी ट्वेल्व का, विटामिन सी का या फिर विटामिन डी का। बहुत बढ़िया। ऐसे तो चावल में क्या पाया जाता है? चावल में कार्बोहाइड्रेट और मतलब इसकी जो ऊपर से कवरिंग होती है उसको निकालने से विटामिन बी वन की कमी होती है। लेकिन एक गोल्डन राइस होता है, ठीक है, इसमें कौन सा विटामिन उपस्थित होता है? विटामिन ए उपस्थित होता है। और आप सभी को पता होगा कि धान की भूसी, चावल जानते ही हो, जो धान की भूसी जो है इससे क्या तैयार किया जाता है? इससे वानस्पतिक तेल, ठीक है, इससे क्या बनाया जाता है? वानस्पतिक तेल, मतलब इससे तेल भी बनाया जाता है, ठीक है। बाकी धान जानते ही हो कौन से फसल, कौन से किस्म की फसल है, कौन से उसकी, तो ये खरीफ की फसल होती है। ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि धान किसकी फसल होती है, तो धान खरीफ की फसल होती है। ए आंसर इसमें बिल्कुल सही है। स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? Vitamin B, vitamin A, vitamin D, vitamin C. Scurvy रोग के बारे में बताएंगे आप सबको ही, बहुत बार विटामिन ही पूरा पढ़ चुके हो, डिजीज पढ़ चुके हो, डिजीज में क्वेश्चन करवाए थे। स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से हो जाता है, ठीक है, स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से हो जाता है। विटामिन बी की कमी से क्या हो जाता है? बेरी बेरी हो जाता है, ठीक है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन ए की कमी से जो है रतौंधी हो जाता है, ठीक है, रतौंधी हो जाता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है, ठीक है, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? बिल्कुल। विटामिन सी का रासायनिक नेम, केमिकल नेम क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। क्या होता है? Ascorbic acid.
तो इतनी चीजें आप ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। एनोस्मिया किसे कहते हैं? एनोस्मिया क्या होता है? स्वाद संवेदना की कमी को कहते हैं, घ्राण संवेदना की मतलब sense, loss of sense of smell, स्पर्श संवेदना की कमी को लॉस ऑफ टच सेंसेशन, ऊष्मा संवेदना की कमी को लैक ऑफ हीट सेंसिटिविटी। बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर करेंगे। एनोस्मिया का संबंध किससे होता है? एनोस्मिया क्या होती है? एनोस्मिया का संबंध किससे, ये बताएंगे। एनोस्मिया एक प्रकार के loss of sense of smell, ठीक है, सूंघने की क्षमता में कमी हो जाती है, ठीक है, किसमें हो जाती है? सूंघने की क्षमता में कमी, इसे ही क्या कह दिया जाता है? इसे ही एनोस्मिया कह दिया जाता है। आगे देखेंगे, शरीर की कैलोरी आवश्यकता गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक है, ठीक है। सर्दियों में हम ज़्यादा खाना खाते हैं, गर्मियों में हम कम खाना खा चाहते कम खाते हैं, क्योंकि क्या होता है, ये शरीर ज़्यादा खाना खाते हैं, ये शरीर का ताप बनाए रखने में मदद करते हैं, अधिक प्रोटीनों को भंग करने के लिए, शरीर में अधिक वसा बनाने के लिए, या फिर गिरते बालों की क्षतिपूर्ति के लिए। आखिर हम खाना क्यों खाती? मैम मैम एक रिक्वेस्ट और थी, कृपया करके एक ऐसा लेकर आए जो सभी टीचर एग्जाम की साइकोलॉजी, मेथोडोलॉजी, पेडागॉजी के बेसिक। अच्छा ठीक है, ठीक है, आपकी बात को ज़रूर से बताई जाएगी, ठीक है, है के सभी बहुत बढ़िया, ठीक है, ये चीज़ बताएंगे और ये बहुत अच्छा पॉइंट भी आपने बताया। ऐसे आप सभी लोग अपने सजेशन को दे सकते हो, ठीक है, ऐसे अपने सजेशन को दे सकते हो, ठीक है। टू मेंटेन बॉडी हीट, शरीर के ताप को बनाए रखने के लिए आवश्यक होते हैं, ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा इसमें। आगे बढ़ेंगे, विटामिन ए किसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? सेब में, चावल में, गाजर में या फिर नींबू में? विटामिन ए किसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? अच्छा बहुत बढ़िया सानिया, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल, टू मेंटेन बॉडी हीट। चलिए आगे इसको बताएंगे, विटामिन ए किसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो गाजर में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में देखने को मिलता है, जो आपके ऑप्शन मिल रहे हैं उसमें से, ठीक है। गाजर में विटामिन ए, या फिर ये कह सकते हैं विटामिन ए जो जितने भी फल होते हैं जो पीले रंग के होते हैं, ठीक है, जिनमें जो पल्प होता है येलो कलर का होता है, उसमें विटामिन ए देखने को मिलता है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान एक अनुसंधान संस्थान है जो इस राज्य में स्थित है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान आंध्र प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। राष्ट्रीय पोषण संस्थान एक अनुसंधान संस्थान है जो इस राज्य में, किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। बताएंगे क्या हो जाएगा?
बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर। राष्ट्रीय पोषण संस्थान एक प्रकार का अनुसंधान संस्थान है, पोषण से रिलेटेड है, न्यूट्रिशन से रिलेटेड है, कहाँ पर स्थित है? नीलम यादव ने बी बताया है, अलकमान नहीं पता, बिमलावती थर्टीन का बी, प्रज्ञा थर्टीन का बी। कॉपी पेस्ट नहीं करना है। राष्ट्रीय पोषण अनुसंधान संस्थान नहीं पता है, स्वतंत्र पाल को नहीं पता। ये स्थित है आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर है याद रख लीजिएगा, National Institute of Nutrition in a Research Institute कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है, कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। आगे देखेंगे, गाय का दूध पीले सफेद रंग का होता है, जिसका कारण उसमें निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति होती है? केसीन, लैक्टोज, केसीन और कैरोटीन, लैक्टोज और ब्यूटीरिक एसिड। बताएंगे क्या हो जाएगा? गाय का दूध पीले रंग सफेद रंग का होता है, जिसका कारण उसमें निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति होती है? गाय के दूध का पीला रंग किसके कारण होता है? गाय के दूध का दूध पीले रंग का होता है, जिसे उसमें किसकी? केसीन और कैरोटीन की उपस्थिति। ठीक है, इसकी वजह से गाय का दूध जो है पीले रंग का होता है। ठीक है, केसीन और कैरोटीन की वजह से। ठीक है, केसीन और कैरोटीन की वजह से। निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता है? मतलब एक ऐसा रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं जाता है। सिरोसिस, एड्स, हेपेटाइटिस, सिफिलिस। बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा? मैम डीएसएसबी वाले कोर्स को थोड़ा जल्दी लॉन्च कीजिए, क्योंकि बहुत सारे अन्य कोचिंग वालों ने लॉन्च कर दिया, लेकिन हमें तो आपका ही कोर्स खरीदना है, इसलिए प्लीज़ मैम थोड़ा जल्दी कीजिए। वेरी गुड, ठीक है, बहुत, अरे अब ये बात भी हो चुकी है, ये बात हम लोग बोल चुके हैं कि कोर्स बहुत जल्दी आएगा, बहुत जल्दी आएगा, सब प्लान ही चल रहा है। ठीक है, एक व्यक्ति, बाकी ये जो क्लासेस दी जा रही है ना, ये जैसे तीन बजे जितने भी यूट्यूब सेशन दिए जा रहे हैं, ये सारे एग्जाम को देखते हुए, तो आप इन यूट्यूब सेशन को ज्वाइन कीजिए, बाकी पेड कोर्स तो आपका आ ही जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? सिरोसिस, एक तरीके से आप जानते हो लीवर सिरोसिस हो जाता है ना, बहुत ज़्यादा अल्कोहल पी लेने से, इस तरीके से भी, तो ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित नहीं होता है। बाकी एड्स, एड्स कौन से वायरस से होता है? एचआईवी वायरस से हो जाता है, ये भी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो जाता है। हेपेटाइटिस हो गया, सिफिलिस हो गया, ठीक है, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो जाता है, लेकिन सिरोसिस जो है एक संक मतलब ट्रांसफर नहीं होता है। आगे देखेंगे question number sixteen, in which form are carbohydrates stored in plants and animals. पौधों और जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं? क्रमशः सेलुलोज और ग्लूकोज, क्रमशः स्टार्च और ग्लाइकोजन, क्रमशः स्टार्च और ग्लूकोज, क्रमशः सेलुलोज और ग्लाइकोजन। पौधों और जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं ये बताना है। सिक्सटीन का बी।
सभी बी बता रहे हैं, कुछ लोग सी बता रहे हैं। जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं? पौधों में तो स्टार्च के रूप में, लेकिन जंतुओं में ये ग्लूकोज नहीं, ग्लाइकोजन के रूप में। ठीक है, किसके रूप में? ग्लाइकोजन के रूप में। तो 16 का कौन सा वाला आंसर हो जाएगा? बी वाला आंसर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। दिल का दौरा किस कारण से होता है? हार्ट अटैक किसकी वजह से होता है? हृदय पर जीवाणुओं का हमला हो जाता है, इसलिए हृदय गति रुक जाती है, हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी हो जाती है, अज्ञात कारण से हृदय में बाधा आ जाती है, इस वजह से। तो दिल का दौरा किस कारण से बनता है? दिल का दौरा किस कारण से होता है बताएंगे एक बार से। 17 का बी बता रहे हैं, कैसे हो जाएगा? हृदय गति रुक जाती है वो तो ठीक है, क्यों रुक जाती है? क्योंकि उसमें रक्त ब्लड सप्लाई नहीं हो पाता है प्रॉपर। हाँ नेहा, ठीक है, black of blood supply to the heart, ठीक है, हार्ट में ब्लड सप्लाई ही नहीं हो पाता, रक्त का संचार नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक आ जाता है। सी वाला आंसर आपका सही है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर 18, निम्नांकित भोजन में से किसके प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? ठीक है, किससे प्रति ग्राम सबसे ज्यादा ऊर्जा हमें प्रोटीन से, वसा से, कार्बोहाइड्रेट से या फिर विटामिन से? सबसे ज्यादा ऊर्जा हमें किससे प्राप्त होती है? इंद्र प्रकाश ने सी बताया। सबसे ज्यादा ऊर्जा हमको, आपको पता है सबसे ज्यादा ऊर्जा हमको फैट से मिलती है, है ना? सबसे ज्यादा ऊर्जा हमको फैट से मिलती है, फिर आपको कार्बोहाइड्रेट से मिलती है, ठीक है। बाकी ऊर्जा का ट्रांसफर, ऊर्जा हमको विटामिन से नहीं मिलती है। विटामिन तो हमारे शरीर में बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को या हीनताजन्य रोगों से हमें बचाते हैं। तो बी वाला आंसर बिल्कुल सही है, सबसे ज़्यादा ऊर्जा हमें फैट से मिलती है। बाकी विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? मेंडल ने, पॉस्चर ने, फंक ने या फिर लेनेक ने? विटामिन शब्द किसके द्वारा दिया गया है, इसका आंसर बताएंगे। विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? फंक ने, बिल्कुल सही, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। विटामिन शब्द किसके द्वारा? फंक के द्वारा दिया गया है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से यौगिक के यौगिक के किस समूह में सहायक आहार कारक कहा जाता है? ठीक है, हेल्पर फूड फैक्टर किसे कहा जाता है? फैट को, हार्मोन को, प्रोटीन को या फिर विटामिन को? हेल्पर फूड फैक्टर किसे कहा जाता है?
हेल्पर फ़ूड फैक्टर किसे कहा जाता है? फैट को, हार्मोन को, प्रोटीन को या फिर विटामिन को? डी आंसर बिल्कुल सही, हेल्पर फ़ूड फैक्टर मतलब ये विटामिन जो है हमारे बॉडी में बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं, कम मात्रा में आवश्यक होती है। ये किसके साथ में मिलकर के, तो ये हमारे कार्बोहाइड्रेट, वसा, इनके साथ में मिलकर के हमारी बॉडी को, इस वजह से इसको हेल्पर फ़ूड फैक्टर कहा जाता है। तो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा? डी वाला आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखेंगे, पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किससे संबंधित है? सीईआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Certified emission reduction, capped emission repository, certified emission repository या फिर केप्ड इमिशन रिडक्शन। सीईआर का फुल फॉर्म क्या होता है ये बताएँगे। Good evening Preeti Kumari. CER का फुल फॉर्म क्या होता है? क्या हो जाएगा? सीईआर का फुल फॉर्म होता है सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ठीक है, क्या होता है? सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बनावट के आधार पर उत्तर प्रदेश को कुल कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर प्रदेश के, जैसे कि आप सभी को पता होगा, अगर उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो कुछ इस तरीके का मैप आपको देखने को मिलता है। तो बनावट के आधार पर उत्तर प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया है? चार, तीन, दो या फिर पांच? बताएंगे क्या हो जाएगा? ए आंसर बता रहे चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग हैं जरा ये बताओ। बनावट के आधार पर उत्तर प्रदेश को, आरती पाल कह रही हंड्रेड परसेंट चार भागों में। कितने प्राकृतिक भागों में? तो तीन प्राकृतिक भागों में। ठीक है, तीन प्राकृतिक भागों में इसको बांटा गया है। आई बात समझ में कि नहीं समझ में? कौन कौन से? भाबर एवं तराई का भाग, नहीं नहीं, ठीक है। दूसरा आपका गंगा यमुना का मैदानी भाग, और आपका दक्षिण का पठारी भाग।
समझ में आई बात की नहीं समझ में आई? तो उत्तर प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में बांटा गया है। क्लियर? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला, उत्तर प्रदेश में अधिकांश सिंचाई किस माध्यम से होती है? उत्तर प्रदेश में अधिकांश सिंचाई नहरों द्वारा, तालाबों द्वारा, नदियों द्वारा या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। अधिकांश सिंचाई किसके द्वारा होती है? इसका आंसर करेंगे ट्वेंटी थ्री नंबर का। सभी को आंसर करना है। उत्तर प्रदेश में अधिकांश सिंचाई किसके द्वारा होती है? बहुत बढ़िया, नहर द्वारा, ठीक है, नलकूपों द्वारा, ठीक है, नहर द्वारा, ठीक है। सबसे ज्यादा सिंचाई किसके द्वारा उत्तर प्रदेश में होती है? नहरों द्वारा होती है। ए आंसर बिल्कुल सही, जितने लोग भी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश के किस भाग में थारू जनजाति निवास करती है? थारू जनजाति भाबर क्षेत्र में, तराई क्षेत्र में, मैदानी क्षेत्र में या फिर पठारी क्षेत्र में? बताएंगे। थारू जनजाति कहाँ पर निवास करती है? कहाँ पर? तो आपको पता होगा उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी जनजाति, सबसे प्राचीनतम जनजाति कौन सी यूपी की? थारू और बुक्सा, ठीक है। कौन सी है? थारू और बुक्सा। वो कहाँ पर निवास करती है? यहीं पर, भाबर, भाबर क्षेत्र में। आई बात समझ में कि नहीं समझ में आई? भाबर क्षेत्र में। आगे देखेंगे, मैदानी भाग में किस हिस्से में अवधी भाषा बोली जाती है? मैदानी भाग में अवधी भाषा बोली जाती है, लेकिन कहाँ पर? ऊपरी भाग में, मध्य भाग में, पूर्वी भाग में या फिर पश्चिमी भाग में? अवधी भाषा कहाँ पर बोली जाती है बताना है। अवधी भाषा कहाँ पर बोली जाती है? अवधी भाषा मध्य भाग में, ठीक है। अवधी भाषा कहाँ पर बोली जाती है? मैदानी क्षेत्र के मध्य भाग में बोली जाती है। लेकिन बात करी जाए पूर्वी भाग में कौन सी भाषा बोली जाती है, आपसे पूछा जाए पूर्वी भाग में कौन सी भाषा बोली जाती है, तो पूर्वी भाग में भोजपुरी, ठीक है। पूर्वी भाग में कौन सी भाषा बोली जाती है, तो भोजपुरी भाषा बोली जाती है। ऐसे ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कौन सी?
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कौन सी बोली जाती है? खड़ी बोली बोली जाती है। ठीक है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में खड़ी बोली बोली जाती है। ठीक है, बाकी ब्रज भाषा कहाँ पर बोली जाती है? बताएंगे। अवधी भाषा तो मध्य भाग में, पूर्वी भाग में भोजपुरी भाषा, ठीक है, और खड़ी बोली पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और ब्रज भाषा भी कहाँ पर बोली जाती है? तो ब्रज भाषा भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है। आई बात समझ में कि नहीं समझ में? तो ये सारी बोलियां कहाँ पर बोली जाती हैं? मैदानी क्षेत्र में, मैदानी भाग में, उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग में। ठीक है कि नहीं? ठीक है, या जिसे कह दिया जाता है गंगा यमुना का मैदान। आ रहा है समझ में कि नहीं समझ में आ रहा है? कान्हा, पवन, सीता। चलिए, मिर्जापुर किस खनिज के लिए जाना जाता है? चूना पत्थर, डोलोमाइट, यूरेनियम, ग्लास सैंड। बताएंगे जल्दी से। चूना पत्थर, चूना पत्थर किसके लिए जाना जाता है? चूना पत्थर नहीं, मिर्जापुर किसके लिए जाना जाता है? चूना पत्थर के लिए, डोलोमाइट के लिए, यूरेनियम के लिए, ग्लास सैंड के लिए। बिल्कुल सही, मिर्जापुर जो है चूना पत्थर के लिए जाना जाता है। ए वाला आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, कौन सा वाला हो जाएगा? ए वाला आंसर। ऐसे ही उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, यूपी की बात कर रहे हैं, डोलोमाइट कहाँ का फेमस है? डोलोमाइट खनिज कौन से उत्तर प्रदेश में ही कौन से राज्य में? ऐसे ही तांबा कौन से राज्य में? ये पढ़ा चुके हैं कल की क्लास में, कौन से वाले कौन से बच्चे पढ़ रहे थे इसको, ये पढ़ा चुके हैं आप सब आंसर करो, बोले थे ना अभी क्लास में। संगमरमर, आप सब आंसर करेंगे, संगमरमर बताएंगे उत्तर प्रदेश के कौन से राज्य में जो है, कौन सा खनिज क्षेत्र कौन से राज्य में प्रसिद्ध है। इसके अलावा यूरेनियम, यूरेनियम खनिज कौन से राज्य में प्रसिद्ध है? तो डोलोमाइट की बात करेंगे तो डोलोमाइट उत्तर प्रदेश में बांदा राज्य में। तांबा बात करेंगे, तांबा के, तांबा कहाँ का हो जाएगा? तांबा जो है उत्तर प्रदेश के ललितपुर में, ललितपुर में जो है तांबा खनिज ये देखने को मिलता है। संगमरमर भी कहाँ पर देखने को मिलता है? संगमरमर मिर्जापुर में, ठीक है, ये खनिज है यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ऐसे यूरेनियम भी कहाँ पर देखने को मिलता है? ललितपुर में, ठीक है, यूरेनियम भी कहाँ पर? ललितपुर में। और चूना पत्थर, चूना पत्थर अभी क्वेश्चन में आया, ये कहाँ पर? तो ये मिर्जापुर में, बिल्कुल सही है। अल अलकमा, पवन, शेष, सीता, याद रख लेना एक बार से इनको, ये सब क्या है? खनिज संपदा क्षेत्र।
ठीक है, डोलोमाइट, तांबा, संगमरमर, यूरेनियम और चूना पत्थर। ठीक है, ये इसको याद रख लेना। आगे देखेंगे, काले हिरन और गिद्धों की सुरक्षा के लिए सरकार द्वारा किस वन्य जीव विहार की स्थापना की गई है? कैमूर वन्य जीव विहार, Dudhwa national park, Hemesh national park, इनमें से कोई भी नहीं। बताएंगे, काले हिरन व गिद्धों की सुरक्षा के लिए सरकार द्वारा किस वन्य जीव विहार की स्था-, को स्थापित किया गया है? राधे राधे शिवांगी। बताएंगे क्वेश्चन नंबर 27, 27 कल पढ़ाएं, पता नहीं कैसे पढ़ते हो या जो पढ़ते हो वो सब कहाँ भाग जाते हो। ए वाला आंसर, काले हिरन और गिद्धों की सुरक्षा के लिए सरकार ने कौन सा वाला वन्य जीव विहार की स्थापना करी है? कैमूर वन्य जीव विहार। आगे देखेंगे रिहंद बांध परियोजना, आपने सुना होगा, रिहंद योजना किस नदी पर स्थापित है? सोन नदी, रिहंद नदी, गंगा नदी, बेतवा नदी। बताएंगे रिहंद योजना किस नदी पर स्थापित है? रिहंद योजना किस नदी पर स्थापित है? तो रिहंद योजना रिहंद नदी पर, ठीक है। रिहंद योजना, रिहंद योजना रिहंद न-, अभी कल ही तो पढ़ाए, कह रही कैसे याद है, कल ही तो पढ़ाए हैं। और जितने लोग पढ़ते हैं सबसे कहते हैं 3 बजे क्वेश्चन करवाएंगे, 3 बजे क्लास में आना, गायब हो जाते हैं। उनको लगता है हमने थ्योरी पढ़ ली, अब हमें कुछ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, और आंसर बताने नहीं आते। उत्तर प्रदेश संगमरमर, आप बताना इस क्वेश्चन का आंसर भी बताया है, संगमरमर खनिज के लिए किस जिले को जाना जाता है? उत्तर प्रदेश संगमरमर खनिज के लिए ललितपुर को जानते हैं, बांदा को, बांदा है, बांदा जिला, ठीक है, मिर्जापुर को, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर। संगमरमर अभी बताया गया है, कोई गलत मत करना, नहीं तो समझ लेना, गलत किसी को नहीं करना, समझ लेना। बताएंगे क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर, बिल्कुल सही, ये जो है संगमरमर के लिए मिर्जापुर हो जाएगा, अभी बताया गया है, मिर्जापुर हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे देखेंगे, चलो एक बार फिर से पूछते हैं, देखते हैं इस बार सही बताते हो कि नहीं बताते हो। बताओ डोलोमाइट कौन से राज्य, रा, डोलोमाइट उत्तर प्रदेश में कौन से राज्य में? चलो बताओ। प्रीति बताएंगी, प्रीति बताएंगी, नेहा बताएंगी, शाइंदा बताएंगी, क्या नाम है, शालू बताएंगी, कीर्ति बताएंगी, अलकमा बताएंगी। डोलोमाइट बताओ उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में? इंद्र प्रकाश ने आंसर किया। और बताओ दुश्मन कौन है भाई, क्या हो जाएगा आंसर बताएंगे जल्दी से, बहुत तेजी से आंसर बताना है। डोलोमाइट अब सही बताए, बहुत बढ़िया, बांदा, ठीक है, बांदा में है, बांदा में। चलो बताओ यूरेनियम, यूरेनियम का बताएंगे, बताएंगे टेस्ट, तुरंत ही टेस्ट ले लेते हैं हम तो जानते ही हो। यूरेनियम का बताएंगे, तांबा का बताएंगे, तांबा, बताएंगे जल्दी से। यूरेनियम का बताएंगे, तांबा का बताएंगे, तो दोनों के दोनों ही कहाँ के हैं, कहाँ पर है? ललितपुर में, ठीक है। यूरेनियम और तांबा कहाँ पर? ललितपुर में। ऐसे ही चूना पत्थर और संगमरमर ये कहाँ के हैं? ये मिर्जापुर के। क्लियर? क्लियर है कि नहीं क्लियर? अब तो याद हो गए होंगे। चलिए माता टी, एक लास्ट क्वेश्चन, माता टीला योजना बांध किस नदी पर बनाया गया? कमेंट्स दिखा दो, अभी मत करो, बस खत्म ही होने वाली है। माता टीला बताएंगे किस नदी पर? गंगा नदी, बेतवा नदी, सोन नदी या फिर इनमें से कोई भी नहीं। माता टीला योजना बांध किस नदी पर बना हुआ है? बहुत बढ़िया, सब भी बता रहे हैं, बेतवा नदी पर बना है, ठीक है, बेतवा नदी पर, बी आंसर। अच्छा एक और क्वेश्चन है, इकतीस क्वेश्चन वाला, वो नहीं शगुन रखा जाता है एक, एक एक्स्ट्रा वाले का, हाँ तो वही है ये। उत्तर प्रदेश गोविंद वल्लभ पंत सागर योजना कहाँ पर स्थित है? देवप्रयाग मिर्जापुर में, पिपरी सोन नदी सोन में, नरोरा बुलंदशहर में, बेतवा झांसी पे। कोई बात नहीं, जो भी लेट हो गई है वो रिकॉर्डिंग देख लेना। आज टॉपिक था हमारा परिवेश, आप सभी को थंबनेल पर दिख रहा होगा। टॉपिक वाइज एमसीक्यू हम लोग कर रहे हैं, हमारा परिवेश टॉपिक था। और नेक्स्ट सेशन भी, कल भी क्लास होगी आपकी, कल भी आपकी क्लास होगी, तो टॉपिक वाइज ही एमसी थ्योरी कितने बजे होती है? थ्योरी ये जो और भी बैच चल रहे हैं ना उस पर थ्योरी हो रही है, उसके रिलेटेड एमसीक्यू हम यहाँ पर करवा दे रहे हैं। बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा लास्ट क्वेश्चन। तो गोविंद वल्लभ पंत सागर योजना पिपरी सोन में बनी हुई है। तो आज के लिए इतना ही। क्लास कैसी लगी जरूर से बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। क्लास कैसी लगी जरूर से बताएंगे। और कल फिर से मिलेंगे तीन बजे, आप सभी को पता होगा तीन बजे, या फिर एक मिनट बातें थोड़ी सुन लो। हाँ तीन बजे आपकी डेली क्लास होती है यूट्यूब पर, डेली फ्री सेशन, आना ना भूलें बिल्कुल, ठीक है। इसके अलावा आप सभी को पता होगा मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे ये तीन दिन हम लोग evs की क्लास करते हैं। थर्सडे और फ्राइडे हम लोग करते हैं साइंस की क्लास को। टॉपिक वाइज एमसीक्यू दोनों में ही कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा सैटरडे को, सैटरडे को एक स्पेशल सेशन करते हैं और ये स्पेशल सेशन होगा इस बार साइंस का, दो घंटे का क्लास होगा और ये जितने भी एमपी टेट वर्ग दो वाले बच्चे हैं, उनके लिए कि स्पेशल क्लास होगी। सैटरडे को इस बार होगी। बाकी इसी के साथ में महापैक के बारे में आपको पता होगा, महापैक में अगर आप वन ईयर का देखते हो तो जो भी फीस है आप देख लेना, टू ईयर का सब्सक्रिप्शन देखते हो तो चौबीस सौ निन्यानवे का है। चौबीस सौ निन्यानवे का, ऐसा कुछ करके है। अगर आप एक साल का लेते हो तो कुछ कम है, सत्रह सौ मतलब देख लेना, हमें फीस एग्जैक्ट याद नहीं है। ठीक है तो महापैक में मतलब फ़ायदा क्या होगा आपको कि अभी आपका चल रहा है विजयी भव बैच, ठीक है, अभी आपका विजयी भव बैच चल रहा है जो कि यूपी टेट के लिए है, UP TET paper one paper two के लिए ये आपको मिलेगा। इसी के साथ में उन्नति बैच स्टार्ट होने जा रहा है। उन्नति बैच कौन सा बैच है? ये केवीएस के जो भी बच्चे सेलेक्ट होंगे उनके इंटरव्यू की तैयारी के लिए, उनके लिए उन्नति बैच ये भी इसी महापैक में ही मिलेगा। इसके अलावा परिणाम बैच जो कि किसके लिए, सुपर टेट के लिए है, ये भी आपको मिलेगा। इसी में ही डी ट्रिपल एस बी का, डी ट्रिपल एस बी का भी बैच आपको मिलेगा, ठीक है। ये सारे के सारे इसी में एक सीटेट का बैच आएगा, ये भी इस महापैक में ये सारे के सारे बैच आपको मिलेंगे। जो लोग कहते हैं कितने रुपए का बैच बताओ मैम, रुको रुको, अच्छा अच्छा बताते हैं। ये ये आपका एक साल का है, सत उधार लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम फीस में बताऊँ, इतने एक साल का सब्सक्रिप्शन लोगे इतने सारे बैच आपको मिल रहे हैं, दो साल तक के लिए वैलिडिटी हो जाएगी, उनतीस सौ निन्यानवे का लोगे तो आपके ऊपर है कितने दिन का क्या कैसे लेना चाहते हो, ठीक है। तो ये था महापैक, जिनको नहीं पता है, जैसे बहुत सारे लोग कह रहे हैं हमने विजयी महापैक ले लिया है, क्या अब हमको उन्नति बैच भी लेना पड़ेगा? कल बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था ना, तो भाई उन्नति बैच नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि महापैक आपने ले रखा है, आपको उन्नति बैच अपने आप से मिल जाएगा ना, आपको परिणाम बैच लेने की फिर ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इसी महापैक में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब कोई डाउट हो तो बताओ। इसी के साथ में इनमें जो आपको 500 कॉइन भी मिलते हैं, ये कॉइन आपको नेक्स्ट वाला बैच लेने में हेल्प करते हैं, ठीक। तो बहुत बता दिया हमने भाई, अब आपकी इच्छा है। हम कल बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, इस वजह से हमने हमने बोला था ना हम क्लियर करेंगे फिर आपको बताएंगे, तो इस वजह से हमने आपको बता दिया। Thank you so much, take care, पढ़े रहिए हमारे साथ teaching Wallah के साथ। Thank you.